साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग आगामी RO/ARO 2023 की प्रारंभिक परीक्षा के लिए प्रैक्टिस सेट या टेस्ट सीरीज देख रहे हैं और इसी कड़ी में हम लोग Dhyeya IAS कोचिंग संस्था के एक टेस्ट को यहाँ पर कंप्लीट कर रहे हैं। और इस टेस्ट के शुरुआत के जो सत्तर क्वेश्चन है वो हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं और शेष बचे हुए सत्तर क्वेश्चन को हम लोग इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। चलिए प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न है कि अखिल भारतीय किसान अखिल भारतीय किसान सभा का प्रथम अधिवेशन वर्ष उन्नीस सौ छत्तीस में किसकी अध्यक्षता में प्रारंभ हुआ था? तो ये अधिवेशन जो है स्वामी स्वामी सहजानंद सरस्वती की अध्यक्षता में जो है प्रारंभ हुआ था। इसके महासचिव एन जी रंगा थे। निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए तथा उनको कालक्रमानुसार व्यवस्थित करना है। तो देखिए चार घटना है, इनमें सबसे पहले होता है आपका जलियांवाला बाग हत्याकांड जो कि उन्नीस सौ उन्नीस में होता है, ठीक है, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, चार सबसे पहले चार आ जाएगा। फिर इसके बाद साइमन कमीशन गठन होता है उन्नीस सौ सत्ताईस में, तो वन आ जाएगा। फिर इसके बाद द्वितीय गोलमेज सम्मेलन होता है उन्नीस सौ बत्तीस में, तो आपका तीन आ जाएगा। फिर सबसे लास्ट में पूना पैक्ट होता है, पूना पैक्ट भी उन्नीस जो नहीं देखिए द्वितीय गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ इकतीस में होता है और पूना पैक्ट जो है होता है वो उन्नीस सौ बत्तीस में होता है। तो यहाँ पर आ जाएगा two four one three two, four one three two B option हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री पर। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है पुस्तक और लेखक के संबंध में? तो देखिए bunch of old letters Jawaharlal Nehru का है, लाइफ डिवाइन अरविंद घोष की है, अरविंद घोष की है। इंडियन फिलोसफी पुस्तक जो है ये अलेक्जेंडर डफ की नहीं है बल्कि डॉक्टर राधा कृष्णन की है। अलेक्जेंडर डफ की जो पुस्तक है वो है इंडिया एंड इंडियन मिशन, यहाँ पे सी वाला सही नहीं है। The riddles the riddles in Hinduism ये बी आर अंबेडकर की है। अगला है निम्न में से किस भारतीय नेता ने मार्ले मिंटो सुधारों या भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ को तैयार करने में विशेष भूमिका निभाई थी? तो ये निभाई थी गोपाल कृष्ण गोखले ने। किसने? गोपाल कृष्ण गोखले ने, ठीक है। मार्ले मिंटो अधिनियम वर्ष उन्नीस सौ नौ में पारित हुआ था। इस अधिनियम द्वारा मुसलमानों के लिए अलग निर्वाचन क्षेत्र तथा सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व का प्रावधान किया गया था। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है सिद्धांत और प्रतिपादक में? तो देखिए यहाँ पर व्ययकर के प्रतिपादक एन को केल्डार थे, जीरो बेस बजटिंग के पीटर पायर थे, पीटर पायर थे, और क्षतिपूरक राजकोषीय सिद्धांत के जो थे वो एडोल्फ वैगनर नहीं थे बल्कि जॉन मेनार्ड कीन्स थे, जॉन मेनार्ड कीन्स थे। टोबिन टैक्स के जेम्स टोबिन थे, सही है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन मौद्रिक नीति के मात्रात्मक उदाहरण नहीं है? तो इसमें देखिए मात्रात्मक उदाहरण में आपके नगद आरक्षित अनुपात, रेपो रेट, खुले बाजार की क्रियाएं आती है, परंतु प्राथमिकता क्षेत्र ऋणदान ये इसमें नहीं आता। प्राथमिकता क्षेत्र ऋणदान मौद्रिक नीति का गुणात्मक उपाय है, ना कि मात्रात्मक उपाय है, ठीक है। आगे चलते हैं, देखिए, गुणात्मक उपाय के अन्य जो है उसमें सीमांत सीमांत निर्धारण है, साख या ऋण मापदंड है, मापदंड निर्धारण है, साख स्वीकृति वितरण योजना है, विभेदक ब्याज योजना है, नैतिक दबाव है इत्यादि। आगे बढ़ते हैं, वसूली या अधिप्राप्ति मूल्य न्यूनतम समर्थन मूल्य से क्या होता है? से बराबर। वसूली या अधिप्राप्ति मूल्य न्यूनतम समर्थन मूल्य से बराबर या उससे अधिक हो सकता है किंतु कम नहीं, ठीक है। तो डी ऑप्शन देखिए, जब बाजार में अनाजों के दाम गिर रहे होते हैं तो सरकार न्यूनतम समर्थन मूल्य पर किसानों से अनाज खरीद कर उनके हितों की रक्षा करती है। यह एक प्रकार की बीमा कीमत होती है। इसकी घोषणा सरकार फसल बोने से पहले करती है। वसूली या अधिप्राप्ति मूल्य वह मूल्य है जिसकी घोषणा सरकार रबी तथा खरीफ के समय करती है और इसी मूल्य पर सरकार अनाज खरीदती है। वसूली मूल्य की घोषणा बुआई के बाद अर्थात कटाई के समय की जाती है। यह एमएसपी के बराबर या उससे अधिक हो सकती है किंतु उससे कम नहीं हो सकती। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 78, किसी देश की अर्थव्यवस्था की विकासमान स्थिति में जीडीपी में किस क्षेत्र का योगदान निश्चित रूप से बढ़ेगा? तो जीडीपी में तृतीय क्षेत्र का योगदान जो है, जो सेवा सेक्टर होता है, उसका योगदान आपका बढ़ेगा। आगे बढ़ते हैं, पोषणीय उपभोग तथा उत्पादन का संबंध किस सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से है? तो इसका संबंध एस डी जी ट्वेल्व से, एस डी जी ट्वेल्व से है, ठीक है। तो देखिए एस डी जी ट्वेल्व जो है पोषणीय उपभोग तथा उत्पादन संबंधित है, जबकि एस डी जी फोर जो है गुणवत्तापूर्ण शिक्षा से है, एस डी जी अलेवन जो है समूह समुत्थानशील शहर तथा समुदाय से है, और एस डी जी नाइन जो है ये उद्योग नव परिवर्तन तथा अधोसंरचना से है। आगे बढ़ते हैं, मुद्रा स्कीम का प्रारंभ वर्ष क्या है? मुद्रा स्कीम का प्रारंभ वर्ष जो है वर्ष 2015 है। क्या है? वर्ष 2015 है। Micro units development and refinance agency अर्थात मुद्रा स्कीम की घोषणा वर्ष 2015-16 के बजट में की गई थी। इसका आरंभ 8 अप्रैल 2015 में किया गया था। यह योजना माइक्रो अर्थात सूक्ष्म स्तर पर उद्यमशीलता को फंडिंग के द्वारा प्रोत्साहित करने की धारणा पर आधारित है। इसके अंतर्गत ऋण की तीन श्रेणियां हैं, शिशु, किशोर और तरुण। आगे बढ़ते हैं, अखिलेश रंजन कमेटी का संबंध किससे है? अखिलेश रंजन कमेटी का जो संबंध है वो डायरेक्ट टैक्स कोड से है, डायरेक्ट टैक्स कोड से है। देखिए अखिलेश रंजन कमेटी का गठन वर्ष 2017 में पुराने आयकर कानूनों के स्थान पर डायरेक्ट टैक्स कोड प्रतिस्थापित करने के लिए किया गया। कमेटी ने विभिन्न सुझावों के साथ केंद्र सरकार को अपनी रिपोर्ट 2019 में सौंपी थी। आगे बढ़ते हैं, अगला है क्वेश्चन नंबर 82 देखते हैं, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है संगठन और उसके स्थापना वर्ष में। तो आप देखें आईडीबीआई की स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में होती है, I F C, I F C I की स्थापना 1948 में होती है, आईडीएफसी की स्थापना उन्नीस सौ छियानवे सत्तानवे में, परंतु आई सी आई सी आई सी आई ये उन्नीस सौ पंचानवे में इसकी स्थापना एक सेकेंड, उन्नीस सौ पंचानवे नहीं, उन्नीस सौ पचपन में होती। कब होती है? उन्नीस सौ पचपन में होती, ठीक है। अगला है बैंक, बैंकिंग के संदर्भ में लैब। लैब क्या है? तो बैंकिंग के संदर्भ में जो लैब है ये इसका पूरा नाम है लोकल एरिया बैंक। क्या है? Local area bank. ये केंद्रीय बजट उन्नीस सौ छियानवे सत्तानवे में घोषित किया गया था। ये बैंक निजी क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। विकेंद्रीकृत बैंकिंग प्रणाली की दिशा में यह एक महत्वपूर्ण कदम था। नचिकेत या नचिकेता मोर समिति ने 2014 की अपनी रिपोर्ट में लैब के विस्तार को वित्तीय समावेशन हेतु आवश्यक माना था। अगला है बर्गसन मापदंड संबंधित है किससे? तो बर्गसन मापदंड जो है ये कल्याण अर्थशास्त्र से, कल्याण अर्थशास्त्र से संबंधित है, ठीक है। देखिए प्रोफेसर ए बर्गसन ने सर्वप्रथम अपने लेख a reformulation of certain spectrum of welfare economics में सामाजिक कल्याण फलन का प्रतिपादन किया था। किया इस प्रतिपादन के आधार पर उत्थान, उत्पादन तथा विनिमय विनिमय की अनुकूलतम दशाएं अधिकतम कल्याण के लिए आवश्यक दशाएं स्वीकार की जाती हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 84 देखते हैं, 85 देखते हैं। 85 क्या है? ऋण की सीमाओं में परिवर्तन करना साख नियंत्रण की कौन सी रीति के प्रयोग द्वारा संभव है? तो देखिए गुणात्मक साख नियंत्रण, गुणात्मक साख नियंत्रण के द्वारा, ठीक है। भारतीय रिजर्व बैंक साख तथा मुद्रा पर नियंत्रण करने हेतु देश में मुद्रा तथा साख की मांग एवं पूर्ति के मध्य संतुलन स्थापित करने का प्रयास करती है। साख नियंत्रण की दो विधियां हैं, गुणात्मक साख नियंत्रण और परिणात्मक परिमाणात्मक साख नियंत्रण। ऋण की सीमाओं में परिवर्तन करना साख नियंत्रण की गुणात्मक साख नियंत्रण विधि द्वारा संभव है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित पर विचार करें। चार चीजें दी गई हैं। उपरोक्त में से किसे भारत के कोर क्षेत्र में शामिल किया नहीं किया जाता? देखिए कोर क्षेत्र में कुल आठ सेक्टर आते हैं। तो देखिए कोर सेक्टर आठ में जो कोर सेक्टर आठ कोर सेक्टर कौन कौन से हैं? इसमें है कोयला, इसमें कोयला, <clears throat> ठीक है, कच्चा तेल है, कच्चा तेल तथा सीमेंट है, उर्वरक है, रिफाइनरी उत्पाद है, रिफाइनरी उत्पाद है, इस्पात है, ठीक है, इस्पात है, सीमेंट हो गया, विद्युत है, परंतु रसायन नहीं आता इसमें, ठीक है। कोयला तथा उर्वरक दो हो गया, कच्चा तेल तथा सीमेंट हो गया चार, रिफाइनरी उत्पाद पाँच हो गया, ठीक है, प्राकृतिक गैस छः, और इसके अतिरिक्त इस्पात सात हो गया, इस्पात जो है सात हो गया, विद्युत आठ हो गया, रसायन इसमें नहीं आता तो डी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित पर विचार करें, निम्नलिखित पर विचार करें, चार चीजें दी हैं। उपरोक्त में उपरोक्त में से कौन सा या से रूपांतरित तने के उदाहरण है या है? तो देखिए यहाँ पर अदरक, लिली, हल्दी, प्याज, ये सभी के सभी जो है रूपांतरित तने के उदाहरण हैं, तो डी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, डी ऑप्शन। देखिए तना पौधे का वह भाग है जो प्रकाश की तरफ वृद्धि करता है, यह प्रांकुर से विकसित होता है और पौधे का परोह परोह तंत्र बनाता है। आगे चलते हैं, निम्नलिखित पर विचार करें, निम्नलिखित पर विचार करें, उपरोक्त युग्मों में से कौन सा या से सही सुमेलित है? तो आप देखें यहाँ पे थाइलोफाइट, थाइलोफाइटा जो है ये स्पाइरोगारा, ब्रायोफाइटा का उदाहरण मार्श है, टेरिडोफाइटा का उदाहरण फर्न है। तो ये तीन के तीनों यहाँ पर सही है, डी ऑप्शन हो जाएगा। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित है? कौन सा सही सुमेलित है? तो देखिए माइटोकॉन्ड्रिया की खोज अल्टमैन, प्रोटीन की फैक्ट्री राइबोसोम, केंद्र की खोज रॉबर्ट ब्राउन, ये सभी के सभी सुमेलित है। यहाँ पे डी ऑप्शन हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नब्बे देखते हैं। बाजार में ई एन ओ के नाम से बिकने वाला एंटासिड होता है क्या? तो इनो के नाम से बिकने वाला एंटासिड मैग्नीशियम एल्वा होता है। मैग्नीशियम एल्वा होता है जो इनो हम लोग पीते हैं, यह पेट की अम्लता एवं गैस को दूर करने में सहायक होता है। तो ये मैग्नीशियम एल्वा है, ए ऑप्शन। निद्रा रोग या स्लीपिंग सिकनेस नामक बीमारी उत्पन्न होती है कैसे? तो ये एक प्रोटोजोआ के द्वारा होती है। ठीक है, यह एक परजीवी है, सीसी मक्खियों के शरीर में आश्रय लेता है और इन मक्खियों के कटने काटने से रोगाणु शरीर में प्रवेश कर जाते हैं। अगला है सीटी स्कैन या कंप्यूटर टोमोग्राफी एक्सरे परीक्षण में कौन सी किरणें प्रयोग में लाई जाती हैं? तो देखिए इसमें देखिए एक्सरे, एक्स किरणें जो है या एक्सरे इसमें प्रयोग में लाई जाती हैं। इसके द्वारा शरीर के अंदरूनी अंगों को देखा जाता था, रोगों का पता लगाया जाता है। अगला है निम्न युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो आप देखें कास्टिंग सो, कास्टिंग सोडा ये सोडियम हाइड्रोक्साइड है, सही है। एप्सम साल्ट मैग्नीशियम सल्फेट है, नीला तोता कॉपर सल्फेट है, परंतु वॉशिंग पाउडर जो है ये सोडियम बाइकार्बोनेट नहीं है। सोडियम बाइकार्बोनेट जो होता है वो बेकिंग सोडा होता है, जबकि वॉशिंग पाउडर सोडियम कार्बोनेट होता है। तो डी वाला सही नहीं है। अगला है निम्नलिखित में से किस एक को सामान्य रूप में टेफ्लॉन के नाम से जाना जाता है? सामान्य रूप से टेफ्लॉन के नाम से तो पॉलीटेट्रा फ्लूरोएथिलीन, पॉलीटेट्रा फ्लूरोएथिलीन को जो है टेफ्लॉन के नाम से जानते हैं। इसका उपयोग, इसका उपयोग न चिपकने वाली कड़ाही के निर्माण में होता है। अगला है मानव के शरीर या अंगों में असामान्यता, असामान्यता या विकृति का पूर्णतः सही पता लगाने हेतु निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग का, मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, एम आर आई जिसे कहते हैं एम आर आई। जो ऑटो एनालाइजर है, ऑटो एनालाइजर ये ग्लूकोज, यूरिया, कोलेस्ट्रॉल आदि की जांच हेतु प्रयुक्त होता है, जबकि इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम यह हृदय की विकृतियों का पता लगाने के लिए प्रयुक्त होता है। आगे चलते क्वेश्चन नंबर 96 देखते हैं। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? संस्थान और स्थल, संस्थान और स्थल में। ठीक है, तो देखिए सेंट्रल लेप्रोसी इंस्टीट्यूट आगरा में है, राष्ट्रीय मानसिक विकलांग संस्थान हैदराबाद में है, उच्च रक्षण पशु रोग प्रयोग संस्थान भोपाल में है, परंतु राष्ट्रीय दृष्टिहीन संस्थान नई दिल्ली में नहीं बल्कि देहरादून में है। यहाँ पे डी ऑप्शन। निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए कलाई की अस्थि को कार्पलस कहते हैं तथा हथेलियों की अस्थि को मेटाकार्पलस कहते हैं। तो पहला सही है। उपास्थि के चारों ओर पाई जाने वाली झिल्ली जो होती है को कॉर्ड्रियम नहीं कहते हैं, बल्कि पेरिकॉर्ड्रियम कहते हैं। क्या कहते हैं? पेरिकॉर्ड्रियम कहते हैं। तो यहाँ पे बी वाला सही नहीं है। पसलियों को आपस में जोड़ने वाली अस्थि को स्टर्नम कहते हैं। आगे चलते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य यकृत के द्वारा नहीं किया जाता है? तो देखिए, इन चारों में से कौन सा कार्य यकृत के द्वारा नहीं किया जाता है, ये हमें बताना है। तो इसमें हिपेरिन नामक प्रोटीन का उत्पादन ये करता है, यकृत अर्थात लीवर हिपेरिन नामक प्रोटीन का उत्पादन करता है, फाइब्रिनोजन नामक प्रोटीन का उत्पादन करता है, शरीर के ताप को बनाए रखता है, परंतु वसाओं का इमल्सीकरण नहीं करता है। ठीक है, वसाओं का इमल्सीकरण पित्ताशय, ये गॉल ब्लैडर जो होता है वो करता है। ठीक है, वसाओं का इमल्सीकरण पित्ताशय में जमा पित्त रस द्वारा किया जाता है। पित्त पीले हरे रंग का क्षारीय द्रव जिसका पीएच मान 7.7 होता है। ठीक है, बेसिक होता है। तो यहाँ पर आपका डी वाला जो है वो सही नहीं है। आगे बढ़ते हैं, ध्यान रखिएगा जो यकृत या लीवर है वो मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। निम्नलिखित में से कौन सा एक जठर रस में नहीं पाया जाता है? कौन सा एक जठर रस में नहीं पाया जाता है? देखिए, जठर रस में आपका रेनिन, पेप्सिन, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पाया जाता है, परंतु आपका ट्रिप्सिन नहीं पाया जाता है। ट्रिप्सिन इसमें नहीं पाया जाता है। ठीक है, अमाशय से जठर रस का स्त्रावण होता है, यह एक पाचक रस होता है। इस रस में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, रेनिन एवं पेप्सिन एंजाइम होता है, जबकि अग्नाशय से निकलने वाले अग्नाशयी रस में जो ट्रिप्सिन होता है वो अग्नाशय से निकलने वाले अग्नाशयी रस में ट्रिप्सिन, एमाइलेज तथा लाइपेज नामक एंजाइम पाए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा यह से असत्य है? दो कथन दिए गए हैं, दो कथन। पहला, जीन अनुवांशिक क्रिया की मूल इकाई है। असत्य कथन बताना यह सही है। यह आरएनए में पाया जाता है? नहीं, यह डीएनए में पाया जाता है। ठीक है, ये डीएनए में पाया जाता है, तो यहाँ पर दूसरा कथन गलत है। जोहानसन ने 1909 में सर्वप्रथम जीन शब्द का प्रयोग किया था और जीन अनुवांशिक क्रिया की मूल इकाई है। डीएनए का छोटा खंड जिसमें अनुवांशिक कूट निहित रहता है उसे जीन कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, 101 नंबर क्वेश्चन, ये मैथ रीजनिंग के क्वेश्चन को छोड़ते हुए हम लोग क्वेश्चन नंबर 113 पे आते, 114 पे आते हैं। तो देखिए 114 नंबर क्वेश्चन क्या है? वित्तीय स्थिरता एवं विकास परिषद जिसकी स्थापना दिसंबर 2010 में हुई थी का अध्यक्ष होता है। इसका अध्यक्ष कौन होता है? इसके अध्यक्ष केंद्रीय वित्त मंत्री होते हैं। कौन होते हैं? केंद्रीय वित्त मंत्री। ठीक है, इसका उद्देश्य वित्तीय क्षेत्र के विकास, स्थिरता, अंतर नियामकीय समन्वय को बढ़ावा देना तथा इस, इससे संस्थागत स्वरूप प्रदान करना है। अगला है डब्ल्यू डब्ल्यू रोस्टोव ने आर्थिक विकास की प्रक्रिया को कितने चरणों में बांटा है? तो इन्होंने आर्थिक विकास की प्रक्रिया को पांच चरणों में बांटा हुआ है। पांच चरण कौन से हैं? पारस, पारस, पारंपरिक समाज, दूसरा है आत्मस्फूर्ति की पूर्ववर्ती अवस्था, तीसरा आत्मस्फूर्ति की अवस्था, चौथा है परिपक्वता की अवस्था, पांचवा है उच्च जन उपभोग की अवस्था।
आगे चलते हैं। रोस्टोव के अनुसार जो है, देखिए भारत ने उन्नीस सौ बावन, नाइनटीन फिफ्टी टू में तीसरी अवस्था अर्थात आत्मस्फूर्ति की अवस्था प्राप्त कर ली थी। अगला है, निम्न में से किस एक का महत्व मीठी क्रांति से है? तो देखिए इसमें शहद उत्पादन का संबंध जो है वो मीठी क्रांति से है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। पूशी, पूसा रूबी, पूसा रूबी निम्न से किस एक की उत्तम किस्म है? तो ये टमाटर की किस्म है, टमाटर की, ठीक है। अर्का विकास, अर्का विकास तथा पूसा अर्ली ड्वार्फ ये भी टमाटर की किस्में हैं। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 118 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 118 देखिए, <clears throat> निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। दो कथन दिए गए हैं। वर्ष 2011 की जनगणना अनुसार उत्तर प्रदेश की दशकीय वृद्धि दर दो बीस दशमलव दो प्रतिशत रही है, सही है। वर्ष 2011 की जनगणना अनुसार उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर वाला जिला गौतम बुद्ध नगर था, ये भी सही, दो के दोनों कथन सही है, इसलिए सी ऑप्शन। भारतीय खाद्य निगम की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई? तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकसठ, उन्नीस सौ से लेकर उन्नीस सौ, सॉरी, उन्नीस सौ पैंसठ में हुई थी। भारतीय खाद्य निगम की स्थापना जो है, तक, भारतीय खाद्य निगम तथा कृषि कीमत आयोग की स्थापना आपकी तीसरे, जो तीसरी पंचवर्षीय योजना थी 1965 में होती है और तृतीय पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ छाछठ तक रहती है। यहाँ पे सी ऑप्शन अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी एक नगद फसली नहीं है? कौन सी एक नगद फसली नहीं है? देखिए गन्ना, तंबाकू, रबर ये नगद फसली है, परंतु सोयाबीन नगद फसली नहीं है, नगदी फसल नहीं है। क्वेश्चन नंबर 121 देखते हैं। मई 2023 में निम्नलिखित में से किस स्थान पर देश के पहले राष्ट्रीय बाल सुरक्षा केंद्र को स्थापित किए जाने की घोषणा की गई है? कहाँ पर? तो ये राष्ट्रीय सुरक्षा केंद्र की स्थापना को स्थापित करने की घोषणा जयपुर में की गई। इसका मुख्य उद्देश्य बांधों को भूकंप जैसी आपदाओं से बचाना है। मई 2023 में भारत सरकार द्वारा चलाए गए ऑपरेशन करुणा का मुख्य उद्देश्य क्या रहा है? तो ऑपरेशन करुणा का मुख्य उद्देश्य जो है ये म्यांमार में चक्रवात मोचा से प्रभावित लोगों की सहायता करना रहा है, ठीक है। अगला है, निम्नलिखित में से किस तिथि को, निम्नलिखित में से किस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया जाता है? तो 22 मई को, 22 मई को मनाया जाता है। और 22 मई 2023 को जो अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया गया, इसकी विषय वस्तु क्या थी? समझौते से जैव विविधता से कार्रवाई तक, समझौते से जैव विविधता से कार्रवाई तक जैव विविधता का निर्माण करें। अगला है, मई 2023 में किस देश के प्रधान, किस देश ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान companion of the order of Logohu से सम्मानित किया? पापुआ न्यू गिनी ने, पापुआ न्यू गिनी ने किया, ठीक है। आगे चलते हैं, पनडुब्बी बागसीर से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। दो कथन दिए गए हैं।
बताना है इसमें से असत्य कथन कौन सा है। तो देखिए, यह भारतीय नौसेना की कलवरी क्लास प्रोजेक्ट 75 की छठी स्कॉर्पियन पनडुब्बी है। सही है, ये कथन सही है। दूसरा, इसका निर्माण Mazagon dock ship builders limited द्वारा किया गया, ये भी सही, दो के दोनों कथन यहाँ पर सही, इसलिए डी ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं, कोई असत्य नहीं है। मई 2023 में इकसठवां वैश्विक सुपर कंप्यूटर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ पर हुआ? तो इसका आयोजन जो है जर्मनी के हैमबर्ग में, जर्मनी के हैमबर्ग में। इस सम्मेलन में भारत को संपूर्ण विश्व में एआई सुपर कंप्यूटिंग देशों में शीर्ष स्थान पर रखा गया है। अगला है, मई 2023 में, मई 2023 में निम्नलिखित में से कौन तुर्की देश के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति बने हैं? तो इनका नाम क्या है? रेसेप तैयप एर्दोगन। ठीक है, ये लगातार इनका तीसरा कार्यकाल है जो वर्ष 2028 तक के लिए है। आगे बढ़ते हैं, मई 2023 में किस राज्य में भारत की पहली पॉड टैक्सी परियोजना शुरू करने की घोषणा की गई है? तो कहाँ पर किया जाएगा? उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में यह योजना लाई जाएगी। यह सेवा नोएडा फिल्म सिटी एवं जेवर स्थित अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के मध्य संचालित की जाएगी। मई 2023 में केंद्रीय पत्तन पोत परिवहन एवं जलमार्ग मंत्री द्वारा किस देश में स्थित सित्तवे बंदरगाह पर भारत के पहले मालवाहक जहाज जहाज की आगवानी की गई? तो सित्तवे बंदरगाह कहाँ पर है? म्यांमार में स्थित है। कहाँ पर है? म्यांमार में। ठीक है, आगे चलते हैं। यह बंदरगाह Kaladan multi modal transit transport project के हिस्से के रूप में विकसित किया गया है। आगे बढ़ते हैं। मई 2023 में बुद्ध पूर्णिमा के अवसर पर खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम 2023 का शुभंकर जारी किया गया। इसका नाम क्या है? इसका नाम है जीतू। क्या नाम है? जीतू नाम है। ठीक है, जीतू अर्थात बारहसिंघा आकर्षक, जीवंत एवं गर्व से गौरव का प्रतीक है। इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2023 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यहाँ पर दो कथन दिए गए, बताना इनमें से सत्य कथन कौन से हैं। पहला, मई 2023 में यह पुरस्कार टाइम शेल्टर पुरस्कार पुस्तक को प्रदान किया गया। ये कथन सही है। इसके लेखक जॉर्जी गोस्पोडिनोव है। ये भी कथन सही है। दो के दोनों कथन यहाँ पर सही है। सी ऑप्शन। ये बुल्गारिया के निवासी हैं, ध्यान रखिएगा। मई 2023 में विश्व विश्व आर्थिक स्थिति एवं संभावनाएं मिड 2023 नामक रिपोर्ट जारी की गई, जिसमें वर्ष 2023 में भारत की विकास दर 5.8% अनुमानित किया गया। यह रिपोर्ट जारी की जाती है किसके द्वारा? विश्व बैंक के द्वारा, वर्ल्ड बैंक के द्वारा जारी की जाती है। मई 2023 में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह द्वारा राष्ट्रीय तटीय पुलिस अकादमी के स्थायी परिसर की आधारशिला कहाँ पर रखी गई? तो ये गुजरात के द्वारका में। कहाँ पर? राष्ट्रीय तटीय पुलिस अकादमी की स्थापना का आधारशिला गुजरात के द्वारका में रखी गई है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 134 देखते हैं। ये क्या है? मई 2023 में जी सेवन राष्ट्रों का शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो ये आयोजन हुआ जापान में, जापान के हिरोशिमा में।
यह जी सेवन राष्ट्रों का उनचासवां शिखर सम्मेलन था। इस शिखर सम्मेलन में भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया। अगला है, मई 2023 में प्रसिद्ध अमेरिकी पत्रिका टाइम मैगजीन ने किस भारतीय अभिनेत्री को अपने कवर पेज पर स्थान दिया है? तो दिया है दीपिका पादुकोण को। दीपिका पादुकोण को। वह टाइम मैगजीन के कवर पेज पर आने वाली नवीनतम ग्लोबल स्टार है। मई 2023 में दुबई स्थित एयरलाइन एमिरेट्स द्वारा विश्व के पहले रोबोटिक चेक इन असिस्टेंट का अनावरण किया गया। इसका नाम क्या है? इसका नाम है शारा। दुबई स्थित एयरलाइन एमिरेट्स के द्वारा। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला है, मई 2023 में किस देश द्वारा लंबी दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल खाइबर का परीक्षण किया गया? खाइबर का परीक्षण जो है ये ईरान के द्वारा किया गया। किसके द्वारा? ईरान के। इसकी मारक क्षमता कितनी है? 2000 किलोमीटर। मई 2023 में भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद का हवाला देते हुए सर्वोच्च न्यायालय ने यह कह कहा कि राष्ट्रीय राजधानी सिविल सेवा प्राधिकरण स्थापित करने वाला अध्यादेश इसके अनुकूल नहीं है? तो अनुच्छेद दो सौ उनतालीस ए ए के तहत, दो सौ उनतालीस ए ए के तहत। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में उनहत्तरवें सिक्सटी नाइनवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा इस अनुच्छेद को संविधान में जोड़ा गया था। मई 2023 में संयुक्त नौसैन्य अभ्यास टाइगर शार्क फोर्टी का आयोजन किन दो देशों के मध्य संपन्न हुआ? तो इसका आयोजन जो है बांग्लादेश एवं संयुक्त राज्य अमेरिका के मध्य, बांग्लादेश एवं संयुक्त राज्य अमेरिका के मध्य। इसका आयोजन स्थल बांग्लादेश का चटग्राम चटग्राम था। मई 2023 में ग्लोबल वेल्थ कॉन्फ्रेंस का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो इसका आयोजन जो है आपका लंदन यूके, यूनाइटेड किंगडम में किया गया। ठीक है, तो इस प्रकार से इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।